नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाएँगे क्रंची नट्स चॉकलेट। इसके लिए हम लेंगे दो बड़ा चम्मच Unsalted butter, दो बड़ा चम्मच मिक्स dry fruit कटा हुआ और 250 ग्राम डार्क कंपाउंड चॉकलेट। अब सबसे पहले पैन को गैस पर गरम करेंगे और उसमें कटा हुआ dry fruit डाल देंगे। साथ में इसमें आधा छोटा चम्मच बटर डाल देंगे और इसको रोस्ट करेंगे धीमी आंच पर। रोस्ट हो जाने पर इसमें एक चुटकी नमक डालेंगे, जिससे dry fruit का जो फ्लेवर है बहुत अच्छा आता है उभर कर। इसको ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इसको बस लाइट पिंक रोस्ट करेंगे और रोस्ट हो जाने के बाद इसको एक अलग बर्तन में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे। मेल्ट करने के लिए हम इसको डबल बॉयल करेंगे। डबल बॉयल करने के लिए एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए और उसके ऊपर एक दूसरे बाउल में चॉकलेट को लेकर उसके ऊपर रख दीजिए उबलते हुए पानी के बर्तन के ऊपर और इसको मेल्ट करिए। ये देखिए चॉकलेट मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच बटर डालेंगे और साथ में dry fruit भी डाल देंगे। मैंने इसमें Unsalted butter का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास नहीं है तो आप नॉर्मल बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप dry fruit में नमक का इस्तेमाल मत करिएगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए पूरा अच्छे से मिक्स हो गया। बटर डालने से चॉकलेट है जो बहुत ही स्मूथ हो जाता है, silky हो जाता है चॉकलेट। और यदि आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें एक चम्मच शक्कर भी डाल सकते हैं मेल्ट करते समय, क्योंकि ऑलरेडी में कंपाउंड चॉकलेट में ऑलरेडी मीठा होता है, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से शक्कर को मिक्स कर सकते हैं। अब हम एक मोल्ड लेंगे इस तरह से चॉकलेट मोल्ड, और उसमें सारे चॉकलेट के मिक्स है जो उसको हम फिल कर देंगे मोल्ड में। फिल हो जाने के बाद इसको अच्छे से टैप कर दीजिए ताकि चॉकलेट नीचे अच्छे से सेट हो जाए। अब एक्स्ट्रा चॉकलेट ऊपर का है, चाकू की सहायता से उसको ऊपर से निकाल दीजिए और इसमें और इसको फ्रिज में एक घंटे के लिए रख दीजिए ताकि चॉकलेट अच्छे से सेट हो जाए। ये देखिए चॉकलेट हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको मोल्ड से बाहर निकाल लीजिए। इस चॉकलेट को आप चाहें तो चॉकलेट रैपर में रैप कर सकते हैं और या फिर इसको एक एयर टाइट कंटेनर में रख कर फ्रिज में रख दीजिए, बाहर नहीं रखना है, नहीं तो ये मेल्ट हो जाएगा। और अपने हाथ से बना हुआ चॉकलेट अपने बच्चों को, अपने परिवार वालों को और ख़ुद भी खाइए, बहुत ही स्वादिष्ट है, बहुत टेस्टी बना है चॉकलेट। तो आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं कमेंट्स करके। और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.